अगर आप एक गेट एस्पिरेंट हो, अगर आप ज़ीरो से प्रिपरेशन अभी करना स्टार्ट किए हो जस्ट 2022 के लिए, आपके मन में कहीं ना कहीं ये डाउट रहेगा कि मैं 10 के 10 सब्जेक्ट किस तरीके से रिवाइज़ कर सकता हूँ। तो मैं हमेशा बातें करता हूँ अपने वीडियो में कि आपको ना टीचर का लेवल टच करना चाहिए, पर एक्चुअल में टीचर का लेवल टच कैसे करते हैं वो मैंने कभी भी आपको बहुत ही ज़्यादा इन डेप्थ बताया नहीं था। हो सकता है आप बहुत ही ज़्यादा ध्यान से वीडियोस देखो, जैसे मैंने बताए हैं, एक घंटे का वीडियो देखने के लिए हो सकता है आपको दो घंटे भी लगते हो, क्योंकि आप बहुत ही ज़्यादा अंडरस्टैंडिंग अपनी बनाने की कोशिश कर रहे हो। जो भी आपका प्रोफेसर आपको बता रहा है, आप हर एक चीज़ नोट करने की कोशिश कर रहे हो और हर एक चीज़ में सेंस बनाने की कोशिश कर रहे हो। बहुत सारे लोग मुझे ये भी पूछते हैं कि नोट्स कैसे बनाते हैं। मैं आपको बताता हूँ, जो भी चीज़ आपका प्रोफेसर आपको लेक्चर में बता रहा है वो हर एक चीज़ आपके नोटबुक में होना चाहिए। आप एक भी चीज़ इग्नोर नहीं कर सकते। हर एक चीज़ आपके नोटबुक में होना चाहिए, हर एक चीज़ आपको कॉन्सेप्चुअली समझ में आना चाहिए जो भी वो लेक्चरर आपको डिलीवर करना चाहता है। अगर आप इस तरीके से प्रिपेयर करोगे तो आप गेट एग्जामिनेशन में बहुत ही ज़्यादा अच्छा रैंक निकालने की तरफ आगे बढ़ रहे हो। अब बात करते हैं रिवीजन कैसे करें। हम ना फर्स्ट टाइम कितनी भी कोशिश करें कॉन्सेप्चुअली समझने की, पर ऐसे कुछ कॉन्सेप्ट्स रह ही जाते हैं जो सेंस नहीं बना पाते उस टाइम पे। ठीक है, हम पूरे सब्जेक्ट में सारे कॉन्सेप्ट्स लिंक नहीं कर पाते फर्स्ट टाइम में, पर जो हमारा सेकेंड रिवीजन होता है, या फिर मैं बोल सकता हूँ अभी मैंने अपना एक सब्जेक्ट प्रिपेयर किया, कुछ टाइम बाद दस दिन बाद मैं उसे वापस रिवाइज करने की कोशिश करूँगा अपने नोटबुक से। जब भी आप रिवाइज करने की कोशिश करोगे तब बहुत ज़्यादा मैटर करता है कि आप कैसे करने वाले हो। अगर आप अपने शॉर्ट नोट्स हेल्प के करोगे या फिर सिर्फ अपने फार्मूलाज रिवाइज करोगे या फिर सिर्फ फटाफट पलटाओगे पेजेस, तो आपकी अच्छी रिवीजन नहीं होगी। आप सारे कॉन्सेप्ट्स को लिंक नहीं कर पाओगे जो भी एक सब्जेक्ट में प्रेजेंट है। तो जो आपकी पहली रिवीजन होती है प्रिपरेशन के जस्ट बाद, उसमें मेहनत करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अभी अभी आपने सब्जेक्ट पूरा प्रिपेयर किया है, आपको हर एक कॉन्सेप्ट इंडिविजुअली समझ में आया है। क्या आप पूरे सब्जेक्ट को लिंक कर सकते हो? क्या आपका फर्स्ट चैप्टर आपको दिखाई दे रहा है आपके लास्ट चैप्टर में? वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस तरीके से अगर आप रिवाइज करोगे, हर एक चैप्टर लिंक करोगे अपने नेक्स्ट चैप्टर से, तो आप अच्छी तरीके से रिवीजन कर रहे हो और आपको एक सब्जेक्ट बहुत ही लिमिटेड नंबर ऑफ कॉन्सेप्ट्स के टर्म्स में दिखाई देगा। अगर आप हर एक चैप्टर इंडिविजुअली पढ़ने के बारे में सोचोगे तो आपके लिए हर एक चैप्टर अलग होगा, उसमें के फॉर्मूलाज अलग होंगे, उसमें के कॉन्सेप्ट्स अलग होंगे। पर अगर आप रिवीजन, जैसे मैं बता रहा हूँ, अपनी फर्स्ट रिवीजन बहुत ही ज़्यादा टाइम लेकर करोगे तो बहुत ही ज़्यादा नेक्स्ट लेवल पे प्रिपरेशन कर सकते हो, पूरे सब्जेक्ट में सेंस बना सकते हो।
बहुत ही ज़्यादा मैटर करता है जो मैं चीज़ें बोल रहा हूँ। आप ये रिवीजन हो सकता है प्रीवियस ईयर के बुक से करो, आप ये रिवीजन हो सकता है अपने नोटबुक के क्वेश्चन सारे सॉल्व करके करो, अपनी नोटबुक पूरी वापस से देखो। दोनों तरीके से रिवीजन हो सकती है। नोटबुक रिवाइज करने में ज़्यादा मेहनत लगेगी, तो जो लोग भी ज़्यादा मेहनत करने के लिए रेडी है उन्हें मैं रिकमेंड करूंगा कि अपनी नोटबुक पूरा अच्छी तरीके से स्कैन करना फर्स्ट रिवीजन में। हो सकता है बाद में के रिवीजन आप अपने शॉर्ट नोट से करो, पर आपकी फर्स्ट रिवीजन एटलीस्ट नोटबुक से थरली होनी चाहिए, सारे कॉन्सेप्ट्स लिंक करने की कोशिश करनी चाहिए। अगर आप इस तरीके से रिवाइज करोगे तो मैं बता रहा हूँ बहुत ही नेक्स्ट लेवल की प्रिपरेशन होगी और आप 10 सब्जेक्ट हैंडल करना बहुत ही ज़्यादा आपके लिए आसान हो जाएगा GATE exam से पहले। बहुत सारे लोग मुझे ये बोलते हैं कि ये सब्जेक्ट अभी मुझे वापस रिवाइज़ करने में मन नहीं करता है, मेरे लिए रिवीजन सबसे ज़्यादा बोरिंग एक्टिविटी है। यही रीज़न है बहुत सारे लोग का GATE exam में अच्छा रैंक नहीं निकालने का। सिर्फ 18% लोग क्वालिफाई होते हैं अप्रॉक्सीमेटली एवरी ईयर। इस साल 8% लोग हुए थे इलेक्ट्रॉनिक्स में। इसका मेजर रीज़न यही है कि लोगों को रिवीजन पसंद नहीं है। जिस इंसान को रिवीजन पसंद है, एटलीस्ट फर्स्ट टाइम दिल से रिवीजन करनी चाहिए, पूरे सब्जेक्ट में सेंस बनाने की कोशिश करना चाहिए। अगर मैं आपको बढ़ाऊँ बताऊँ कि आपको कैसे पढ़ाई करना चाहिए, तो मैं आपको बोलूँगा कि आप ऐसा सोचो कि आपको ना ये सब्जेक्ट एज ए टीचर पढ़ाना है गेट एस्पिरेंट्स को, और एक टीचर के कॉन्सेप्ट्स बहुत ही ज़्यादा क्रिस्टल क्लियर होना ज़रूरी है। तो हर एक गेट एस्पिरेंट को ऐसा कोशिश करना चाहिए कि मैं ये सब्जेक्ट पढ़ाने वाला हूँ नेक्स्ट ईयर, तो मुझे अपने कॉन्सेप्ट्स क्रिस्टल क्लियर करने पड़ेंगे, मुझे अपने पूरे सब्जेक्ट में सारे कॉन्सेप्ट्स को लिंक करना पड़ेगा। पहला कॉन्सेप्ट पे डिपेंडेंट होगा मेरा सेकेंड कॉन्सेप्ट, सेकेंड कॉन्सेप्ट पे डिपेंडेंट होगा मेरा थर्ड कॉन्सेप्ट। अगर आप इस तरीके से प्रिपरेशन करोगे तो आपके लिए फॉर्मूलाज याद रखना बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। कभी भी शॉर्ट नोट्स से सिर्फ रिवीजन करने के बारे में मत सोचो और अपने नोट्स बहुत ही ज़्यादा थरेली बनाओ, बहुत ही ज़्यादा इन डेप्थ बनाओ। अगर आपका लेक्चरर आपको डॉट भी बता रहा है ना वाइट बोर्ड पे, वो भी आपके नोटबुक में होना चाहिए। इतना आपको बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए आपके नोटबुक में, क्योंकि कोई भी लेक्चरर बकवास नहीं करेगा आपके सामने, क्योंकि वो एक टाइम पीरियड के लिए आता है, उसको एक टाइम स्लॉट अलॉट होता है कि वह इतने स्लॉट में पूरा सब्जेक्ट आपको प्रिपेयर करना है, तो वो बिल्कुल भी आपका टाइम पास नहीं कराएगा। आपके नोटबुक में हर एक चीज़ होनी चाहिए और आपकी नोटबुक की आपकी बेस्ट फ्रेंड है। अगर आपको लग रहा है कि टेस्ट सीरीज मेरी बेस्ट फ्रेंड है, अगर आपको लग रहा है कि ये कनोडिया का बुक मेरा बेस्ट फ्रेंड है या फिर ये वर्क बुक मेरी बेस्ट फ्रेंड है, तो ऐसा नहीं है। आपकी बेस्ट फ्रेंड है आपकी नोटबुक, सेकेंड बेस्ट फ्रेंड है आपकी प्रीवियस ईयर की बुक, और जो आपको ये दोनों चीज़ों का कॉम्बिनेशन करके आपको करना है रिवीजन।
ऐसे करोगे रिवीजन तो आपको कुछ बेनिफिट मिलेगा। कितने टाइम बाद रिवाइज करना होता है? मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि एक सब्जेक्ट प्रिपेयर होने के बाद एक महीने बाद वो रिवाइज होना ही चाहिए। हर सब्जेक्ट एक एक महीने बाद रिवाइज होते रहना चाहिए। भले उस दिन आपका लाइव लेक्चर कोई चलने वाला हो, लाइव लेक्चर देखना अवॉइड करो, पर एक महीने पहले जो आपने सब्जेक्ट प्रिपेयर किया था उसे पक्का रिवाइज करना। अगर आप रिवाइज नहीं करोगे, रिवाइज अवॉइड करते रहोगे, कुछ टाइम बाद एक ऐसा पीरियड आएगा कि वो सब्जेक्ट स्टार्टिंग से ज़ीरो से प्रिपेयर होगा, आप कभी उसे रिवाइज नहीं करोगे। रिवाइज तब होता है जब हमारे दिमाग में कुछ चीज़ें प्रेजेंट होती हैं, अभी हम उसे रिकॉल करने की कोशिश कर रहे हैं, सारी चीज़ें फिल इन द ब्लैंक्स में फिल करने की कोशिश कर रहे हैं जो भी हम भूल गए थे। पर अगर पूरा ही ब्लैंक हो गए तो पूरा ही फिल करना पड़ेगा ना, तो उसे प्रिपरेशन कहते हैं वापस से। और यही लोग सफ़र करते हैं जनवरी मंथ में जाके, वो ढूंढेंगे कि रिवीजन स्ट्रैटेजी क्या होती है। रिवीजन स्ट्रैटेजी होती है पहले दिन से हर एक महीने के, हर एक सब्जेक्ट के एक महीने बाद उसे रिवाइज करना है। यूजिंग प्रीवियस ईयर करो या फिर यूजिंग नोटबुक करो, पर सेंस बनाने की कोशिश करना। जितने भी बार आप रिवाइज करोगे आपको काफ़ी ज़्यादा सब्जेक्ट पसंद भी आना लगेगा, आप काफ़ी ज़्यादा सेंस बनाओगे। क्योंकि GATE exam में ऐसे ही क्वेश्चंस फ्रेम होते हैं जहाँ पे दो तीन कॉन्सेप्ट्स यूज़ करके एक क्वेश्चन फ्रेम होता है, तो आपको वो क्वेश्चंस भी टैकल करने के लिए बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलेगा। इस तरीके से प्रिपेयर करते हैं गेट एग्जामिनेशन की। तो मैं होप कर रहा हूँ आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर नहीं पसंद आया तो डिसलाइक कर सकते हो, पसंद आया तो लाइक कर सकते हो। तो इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ। टिल then bye.
उसके अलावा आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो। मेरे 4000 फॉलोअर्स हो चुके हैं और मैंने यहाँ पे काफ़ी सारे पोस्ट डाले हुए हैं, वो सारे पोस्ट आप जाके देख सकते हो। कुछ टेस्ट सीरीज़ के रिलेटेड है कि आपके GATE exam में आप क्वेश्चन अंडरस्टैंडिंग में क्यों डिफ़िकल्टी फेस करते हो, कुछ मेरे पर्सनल है, कुछ टेस्ट सीरीज़ के रिलेटेड है, कुछ एमटेक के रिलेटेड है, कुछ वीडियोज़ हैं जहाँ पे मैं एमटेक, तो ये सारे वीडियोस आप जाके देख सकते हो, आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आएगा। तो जाओ मुझे जाके फॉलो करो और आप मेरे लाइव सेशन में भी ज्वाइन हो सकते हो। मैं एक वीक में 4 टाइम्स तो लाइव आता ही हूँ, आप मुझे ज्वाइन कर सकते हो और काफ़ी सारे आपके डाउट्स पूछ सकते हो। बाय।